पहली सुर्खी आई है नागालैंड से। 4 दिसंबर आप जानते ही हैं, इस दिन नागालैंड के मोन जिले में सेना की गोलीबारी में 6 नागरिकों की जान चली गई थी। एक बॉस्ट ऑपरेशन था, मिस्टेकन आइडेंटिटी की बात सेना ने की थी। घटना के बाद हुई हिंसा में 8 और लोगों की जान चली गई थी। सेना के भी एक जवान की जान गई थी। जांच के लिए नागालैंड सरकार ने एक विशेष जांच दल यानी एसआईटी का गठन किया था। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक एसआईटी की टीम कल से घटना में शामिल 21 पैरा स्पेशल फोर्सेस के जवानों के बयान दर्ज कर सकती है। सूत्रों की माने तो जांच को गति देने के लिए नागालैंड एसआईटी का विस्तार करते हुए सदस्यों की संख्या 8 से बढ़ाकर 22 कर दी गई है। इस बड़ी टीम में 5 आईपीएस ऑफिसर शामिल हैं। इस घटना के बाद नागालैंड से आफस्पा को हटाने के लिए आवाज उठी, जिस पर विचार करने के लिए एक पैनल का गठन भी हुआ है। सेना से जुड़ा एक अपडेट जम्मू कश्मीर से भी है। दूसरी सुर्खी इसी से बनी है। श्रीनगर के हैदरपोरा में पिछले महीने 15 नवंबर को हुए एनकाउंटर की जांच के बाद जम्मू कश्मीर पुलिस की एसआईटी ने सुरक्षा बलों को क्लीन चिट दी है। 15 नवंबर को श्रीनगर के हैदरपोरा में एक पाकिस्तानी आतंकवादी सहित 3 अन्य स्थानीय लोगों के एनकाउंटर में मौत हो गई थी। स्थानीय लोगों का आरोप था कि एनकाउंटर फर्जी है, जबकि एसआईटी के मुताबिक कारोबारी अल्ताफ भट्ट और डॉक्टर मुदासिर गुल को या तो आतंकवादियों द्वारा मानव ढाल के रूप में इस्तेमाल किया गया, जिससे क्रॉस फायरिंग में उनकी जान चली गई, या आतंकवादियों द्वारा ही मार दिया गया था। जम्मू कश्मीर की पूर्व मुख्यमंत्री महबूबा मुफ्ती ने एसआईटी पर सवाल उठाते हुए कहा है कि एसआईटी की ओर से सुरक्षा बलों को दी गई क्लीन चिट हैरान नहीं करती है। तीसरी सुर्खी पेट्रोल सब्सिडी से बनी है। जी हाँ, आपने ठीक सुना है, पेट्रोल पर सब्सिडी आ रही है। अब तक आप पेट्रोल के दाम घटने या बढ़ने की खबरें सुनते आए होंगे, लेकिन अब झारखंड की Hemant Soren सरकार पेट्रोल पर सब्सिडी देने जा रही है। राज्य के बीपीएल राशन कार्ड धारी को दोपहिया वाहनों के लिए सोरेन सरकार 25 रुपए प्रति लीटर की दर से राशि सीधे उनके बैंक खाते में भेजेगी। डीबीटी होगा, लेकिन आप बीपीएल होने चाहिए, बिलो पॉवर्टी लाइन, गरीबी रेखा के नीचे वाला अगर कार्ड है तभी आपको ये इस योजना का फायदा मिलेगा झारखंड में। ये योजना 26 जनवरी 2022 से लागू होगी और एक गरीब परिवार को हर महीने 10 लीटर पेट्रोल तक की सब्सिडी मिलेगी। झारखंड सरकार का मानना है कि पेट्रोल के बढ़ते दामों के कारण गरीब परिवार घर में मोटरसाइकिल होते हुए भी चला नहीं पा रहे हैं।